Hello students, welcome to Mega D classes. आज हम एक ओर इंपोर्टन टॉपिक डिस्कस करेंगे, that is mutation. अपनी लास्ट वीडियो में मैंने आपको mutation के बारे में थोड़ा सा आइडिया दिया था कि आप ये धियान रख सकते हो कि mutation is a change. तो अब हम उसी के बारे में पढ़ेंगे कि exactly what is mutation, why it happens, what are the factors that contribute to mutation. So, mutation is a phenomenon which results in alteration of DNA sequences and consequently results in changes in the genotype and phenotype of an organism. कि mutation एक ऐसा phenomenon है जिसकी वज़े से जो DNA की sequence है, वो बदल जाती है और उस DNA की sequence के बदलने की वज़े से और जो जो जीनो टाइप है और जो फीनो टाइप है, वो दोनों चीज़े बदल जाती है. means, आपको पता है कि हमारे अंदर DNA present है, आपको अभी उसके structure के बारे में ज़्यदा information नहीं होगी, वो हम next lesson में पढ़ेंगे, थोड़ा से मैं आपको brief में बता दूँ, कि हमारी body में जो DNA वो इस तरह से helical form में पाया जाता है. और ये जो DNA है, इसके एक helical को बनाने में दो strands involved होते हैं. तो इन दोनो strands में basis present होते हैं, जिन हम nitrogenous basis बोलते हैं, जो कि A, T, G, C, जिसके बारे में हम ज़्यादा depth में next lesson में करेंगे, A, T and G, C, here A stands for adenine, T stands for thiamine, G stands for guanine and C stands for cytosine. तो ये इसमें चार basis होते हैं, इन basis के बीच में complementary based pairing होते हैं, यानि कि A जो हमेशा T के साथ pairing करता है, और G जो हमेशा C के साथ pairing करता है, तो यहाँ पर जैसे हमने ये बताया कि DNA के दो strands हैं, अगर इस strand में इस position पे A होगा, तो इसके just सामने दूसरे strand पे T होगा, similarly अगर यहाँ G है, तो यहाँ C होगा, means A ने हमेशा T के साथ bonding करनी है, और G ने हमेशा C के साथ bonding करनी है, तो मतलब based pairing होते हैं, अब यहाँ पर क्या हो रहा है, कि अगर किसी भी तरीके से DNA की sequence ही बदल जाए, जैसे आपको मैंने बताया, एक order चल रहा है, A, T, G, C, G, C, T, यह माननों इस तरीके से यह सारे basis एक order में लगे हुए, एक sequence में लगे हुए है, अगर buying chance किसी भी वज़ाँ से यह sequence ही alter हो जाए, G की जगा C आजाए, या T की जगा A आजाए, तो उसकी वज़ाँ से उस organism का genotype यानिकि genetic makeup और phenotype यानिकि जो observable एक तो हमने बात की थी combination की कि अगर आपकी gene दूर-दूर located है अगर उनके बीच में linkage नहीं है तो वो कुछ नया combination बना सकती है और एक कारण है कि mutation की वज़े से भी आपको DNA के अंदर बहुत ज़्यादा variety देखने को मिल सकती है तो अगर DNA का कोई segment loss हो जाता है तो उसे हम बोलते हैं deletion और अगर कोई segment वो नया लेता है तो that is known as gain तो चाहिए उसके अंदर कोई नया segment जुड़ रहा है चाहिए उसमें से कोई नया segment निकल रहा है दोनों ही cases में आपका जो chromosome है वो पॉल्टर हो जाता है वो चेंज हो जाता है अब हमें पता है कि जो आपके chromosome है chromosome के उपर जीन्स लोकेटी नहीं सपोज यह आपका एक chromosome है तो जो जीन्स है वो chromosome के उपर लोकेटिड होते हैं तो इट मेंस कि अगर यहाँ पर किसी भी तरीके से chromosome में कोई बदलाव आ रहा है दियन्ने में बदलाव आ रहा है तो आटोमेटिकली हमारी बॉड़ी में कोई ना कोई अबनॉर्मेल्टी या अब्रेशन निकी कोई ना कोई चेंज या कोई ना कोई ब उसके अंदर भी क्या है कि कुछ ऐसी मुटेशन होने की वज़ए से जो है chromosome में बदलाव आ जाता है उसकी वज़से में डिजीज हो सकती है इसके इलावा मुटेशन होने का एक और कारण होता है जब डिने का एक सिंगल बेस पेर भी बदल जाता है अब जब यहाँ पे सिं है यह है और दूसरे स्टैन में जो sequence हो ब्रकल सके pregunta ल के सामने टी टी जाताओ भी हट तो तो आप इसको दिलीशन अगर इनके बीच में एक और बेस पेर एड़ हो जाए तो उसको आप कोगे अडिशन अब यहाँ पर क्या है अगर एक सिंगल बेस पेर हट रहा है या आ रहा है मतलब सिंगल बेस पेर में बदलाव हो रहा है तो उसको हम बोलते हैं पॉइंट मुटेशन तो पॉइंट मुटेशन होने की वजह से भी बिमारी हो सकती है जिसका एगزामपल है सीकल से लनीमी है जिसके बारे में बभी पढ़ेंगे और अगर मालोब बहुत सारे बेस पेरस एक साथ था जाते है डिलीट हो जाते हैं या एड हो जाते हैं तो उसको हम बोलते हैं फ्रेम शिफ्ट मुटेशन तो मुटेशन क्यों हो रहा है कैसे हो रहा है यह बहुत बड़ा टॉपिक है जो अभी आपकी क्लास की लेवल के इसाफ से आपको इतना डिटेल में नहीं जाना फॉर दर टाइम आपको यह याद रखना है कि बहुत सारे ऐसे फैक्टर्ग हैं जो मुटेशन करने के लिए responsible होते हैं यह chemical factors याने कि chemicals भी हो सकते हैं और physical factors भी हो सकते हैं जैसा कि आपने सुना होगा अगर हम बहुत जदा एक्सरे के संपर्क में आते हैं तो उसकी वज़े से भी हमारे अंदर मुटेशन हो सकती है तो यह आपने यूवी रेज के बार में सुना होगा कि जो हमारे संग के अंदर से यूवी रेज उससे और हमें प्रोटाट करती है अदर वाइस उससे कैंसर हो जाते हैं तो यह जितनी भी टाइप की रिडियेशन जो रेज हैं यह सारी फैक्टर्स है तो यह भी अगर हमारी बॉड़ी पर ड्रेक्ट ली पड़ती है तो उसकी वज़े से भी मुटेशन हो सकती है इसके लावा कुछ कैमिकल्स होते हैं अगर उनका हम बार बार सेवन करते रहते हैं तो वह भी हमारे लिए कैंसर है जैसे कि आपने टोबैको सुन होते हैं तो यह जितने भी क्यामिकल्स और यृडिए सेदी जब wizardtles कि अगजेट्ली वह क्या है उनकी डिकटेमेशन है उसकोम अभी डिटेल में के आगे आने वाले सेक्शन्स में करेंगे बट उससे पहले ये जानना जुरूरी है कि पैडिघरि जुन की काम किया थे अब आपको पतार एक कि मेंडल ने अपना जितना भी काम लुश्ञरान की था उन्हों हुग सारा काम किया था for his selection but अब यहां पर हम particularly बात कर रही है human beings की अब क्या जो चीज़ें हमने पी प्लांट में करी क्या हम वो human beings में कर सकते हैं of course not क्योंकि human beings में crossing करवाना इतना असान नहीं है आपको भी पता है कि हमारा जो human beings का एक life span है अगर आप एक normal average भी नहीं खाला हो तो वो 60 साल के असपस होता है तो क्या हम कोई experiment करने के बाद 60 साल तक wait कर सकते हैं कि हमें उसका conclusion दीखें? No तो मैंडल ने जो काम किया उसको हम as it is human beings में perform नहीं कर सकते तो इसलिए human beings के केस में हमें जिस चीज़ पर रिलाई करना पड़ता है that is the family history अगर मानलो कोई ऐसी बीमारी है जो genetically चलती आ रही है तो अगर आप doctor के पास भी उसके treatment के लिए जाते हो तो first of all he will ask कि आपके घर में क्या किसी को यह बीमारी थी तो it means humans के case में बहुत सब्सक्राइब करते हैं तो उससे हम यह पता लग जाता है कि कोई पर्टिकुलर ट्रेट है को analyze करते हैं कि यह trait यह character हर एक generation में आ रहे है यह नहीं तो that is known as pedigree analysis तो it means pedigree analysis में हम किसी भी particular trait की inheritance की बात करते हैं कि generation से वह family में किस तरीके से चलता रहे है तो pedigree analysis एक बहुत ही strong tool है जिससे कि आप किसी भी particular trait की inheritance का पता लगा सकते हो या कोई abnormality या disease आप उसका भी पता लगा सकते हो कि जैसे कि आपने इस chapter में पहले भी पढ़ा है हमें पता है कि जो हमारी genes है they are located under DNA और जो DNA है that are present in the chromosome chromosome होगा जो chromosome है वो आपका DNA का बना हुआ और उसके ओपर genes present है और DNA ही genetic information को एक generation से next generation तर लेके आपका है तो इसका मतलब कि आगर तो आपका DNA as it is चला जाए उसमें कोई बदलाव नहीं हुआ तो आपको कुछ भी अलग नहीं दिखेगा लेकिन नॉर्मली ऐसा होता है कि उसमें अपने आपी changes होते रहते हैं तो changes होगे तो उसमें mutation आगी, mutation आगी तो इसका मतलब उसके अंदर कोई ना कोई disorder या बीमारी हो सकती है अब pedigree analysis जब हम करते हैं तो जब भी आप किसी disease के लिए या किसी trait को study करने के लिए डॉक्तर के पास जाते हो तो वह आपका एक family chart बनाते एक family tree बनाता है pedigree के थूँ तो pedigree analysis जब की जाती है तो उसमें यह नहीं है कि person का नाम लिखा जाएगा इसमें हम कुछ symbols का इस्तमाल करते हैं और symbols के through हम पता लगा सकते हैं कि यह disease next generation में जाने की कितने probability है for example जैसे कि आप यहां पर left side पर देख सकते हो वैसे तो बहुत सारे symbols हैं but for the time आपको थोड़ा सा उसका brief idea देने के लिए आपको कुछ specific symbols बताए गए है पैडिगरी analysis में जो male है उसको हम square से represent करते हैं जो female है that is represented by a circle और अगर unspecified sex है means कि यह नहीं पता male है female अगर वो transgender है तो उसके लिए square को थोड़ा distorted करके मतलब इस तरह की shape बनाई जाती है अगर किसी person में बिमारी नहीं है तो आप उसको hollow दिखाओगे मतलब आप इस shape के अंदर कोई color नहीं करोगे बट अगर वो individual affected है तो आप उसके अंदर कोई भी color कर सकते हो चाहिए blue करो चाहिए black करो चाहिए red करो means आप उसके अंदर color करके दिखा सकते हो अगर यहां पे male और female के बीच में सिंगल लाइन लगी है तो इसका मतलब उनमें मेर्टिंग हुई है इट मींज उनके बीच में रिप्रोडक्शन हों की मैरीज हुई है अगर इसके बीच में दो लाइन्स है तो इसका मतलब की इसका मतलब बेटी बड़ी है और बेटा छोटा है अगर आप पहले square बना दो और फिर circle बना दो तो इसका मतलब बेटा बड़ा है बेटी चोटी है यहां पर हमने दो जनरेशन दिखा दी इसी तरीके से यहां पर नेक्स आप देख सकते हो यह भी मेल और फिमेल है और इनका एक ही बच्चा है और उसको भी हमने square से रिप्रेजंट किया मतलब कि वह मेल है और वह रेड दिखा है इसका मत भी affected नहीं है तो ऐसे बहुत सारे symbols हैं जो pedigree analysis में हम use कर सकते हैं जिसके बारे में हम दिखे दिखे आगे पढ़ेंगे